Hello friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोग का स्वागत है। ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनका BiharSiMains और 65thBpscMains दोनों एग्जामिनेशन है, कॉमन है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि आज ही के डेट में आपको बीपीएससी ने अपने 65th mains का शेड्यूल जारी कर दिया है और वो है आपको 25, 26 और 28, और आपको पता है कि 29 को BiharSiMains है। तो ऐसे स्टूडेंट खासकर जो न्यू कमर है, जो अभी तक जिनका कहीं पर जॉब नहीं हुआ है, उनके लिए क्या ऑप्शन है। मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी हाल ही में मुझे एक, अ, मैसेज रिसीव हुआ है, वहाँ पर देखिए वो क्या बोल रहे हैं स्टूडेंट कि सर मेरा तो BPSSC 65th Mains है, बीपीएसएससी यानी कि BiharSiMains है और बीएसएससी, मतलब इनका तो तीनों एग्जामिनेशन है और तीनों ही एग्जामिनेशन बिल्कुल रॉ में है, मतलब 5 दिन के अंदर में तीनों ही एग्जामिनेशन है अभी के अनुसार एज ऑफ now, क्योंकि BiharSiMains और BsscInterMains दोनों ही 29 नवंबर को प्रस्तावित है। ऐसे में आपको 65thBpscMains का भी डेटा आ गया है जो कि बिल्कुल क्लोज्ड है। तो ऐसे में जिनका बिल्कुल भी कहीं पर जॉब नहीं लगा है वो क्या करें, तो उनके लिए बहुत ही खास होने वाले हैं। सबसे पहले उस नोटिस को देखते हैं जो अभी आज ही बीपीएससी के द्वारा जारी किया गया है। देखिए ये हमारे सामने एक नोटिस है, बिहार लोक सेवा आयोग पटना के द्वारा है और इसमें कहा गया है कि सिक्सटी फिफ्थ संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगी परीक्षा का कार्यक्रम, ठीक है ना। तो इसी के कंटेक्स्ट में ये बोला गया है कि उपयुक्त परीक्षा दिनांक 25/11/2020 यानी कि 25 नवंबर 2020 को दो बैठकों तथा 26/11/2020 एवं 28/11/2020 को एकल बैठकों में पटना मुख्यालय स्थित परीक्षा केंद्रों में निम्नांकित कार्यक्रम अनुसार आयोजित किए जाएंगे। तो आप देख लीजिए, आपको, अ, 10 बजे से लेकर 1 बजे तक प्रथम बैठक होगा और आपको 2 बजे से लेकर 5 बजे तक द्वितीय पाली होगा, ठीक है ना। पहला में आपको सामान्य हिंदी होगा 25 तारीख को और दूसरे में आपको सामान्य अध्ययन का यानी कि जीएस पेपर 1 होगा। अगले देखते हैं कि आपको दूसरा दिन जो परीक्षा होगा वो होगा आपको 26 तारीख को, ठीक है ना। पहला 25 को है, दूसरा 26 को है। तो 26 तारीख को जो होगा आपको 12 बजे से 3 बजे के बीच में होगा और ये होगा आपको सामान्य अध्ययन द्वितीय पत्र यानी कि जीएस पेपर 2 होगा और आपको लास्ट यानी कि 28 तारीख को, 28/11/2020 को, 27 को आपको परीक्षा नहीं है, लेकिन 28/11/2020 को आपको ऑप्शनल्स होंगे, ठीक है ना, जो सभी उम्मीदवारों के लिए अलग अलग होंगे। तो इस तरह से आपको 3 डेट दे दिए गए हैं, 25, 26 और 28। अब चलते हैं 29 नवंबर की तरफ। तो आपको सबसे पता है कि पहले से ही, बहुत पहले से ये बात पता है कि 29 नवंबर को दो महत्वपूर्ण एग्जामिनेशन है, BiharSiMains और BsscInterMains। अभी के डेट के अनुसार डेट में तो बीपीएसएससी ने कंफर्म कर दिया। अब थोड़ी सी उम्मीद ये बची है कि क्या बीएसएससी इस पर कुछ आगे पीछे करती है नहीं करती है, लेकिन उसकी भी संभावना अब धीरे धीरे छीन होती जा रही है। आगे यदि कुछ नहीं होता है तो इसका सीधा सा मतलब है कि दोनों एग्जामिनेशन एक ही दिन आपको पढ़ रहे हैं। अब ऐसे में जब एक राउंड में इतने सारे एग्जामिनेशन हैं और जिनका कॉमन एग्जामिनेशन पढ़ रहा है, दो एग्जामिनेशन या तीनों एग्जामिनेशन कॉमन पढ़ रहा है, तो उनके लिए क्या करना चाहिए। मैं बार बार इसको इसलिए एम्फेसाइज कर रहा हूँ अ, क्योंकि आपको 65th mains यानी कि बीपीएससी का जो 65th का मेंस का जो सिलेबस है वो बिल्कुल अलग है। अभी आपके पास समय कितने हैं, तो मुश्किल से एक महीना, ठीक है ना। आज यदि 22 तारीख हो गया तो एक महीना 2 दिन 4 दिन, ठीक है।
तो इतने कम दिन में आपको तीन तीन अलग एग्जामिनेशन, ठीक है ना। चलो बिहार एस I mains और बीएसएससी का सिलेबस कुछ हद तक एक समान है, थोड़े से उसमें डिफरेंसेस है मैथ, रीजनिंग और करंट को लेकर, लेकिन आपको बीपीएससी का सिलेबस तो बिल्कुल ही डिफरेंट है। ऐसे में वो स्टूडेंट जिनका कहीं पर भी जॉब नहीं लगा है वो क्या करें, इस तरफ ये आते हैं तो निश्चित रूप से आपका उस तरफ का जो प्रिपरेशन है वो प्रभावित होगा, क्योंकि वो पीटी एग्जामिनेशन तो है नहीं, मेंस एग्जामिनेशन है। लिहाजा आपको किसी भी एग्जामिनेशन को, मेंस किसी भी एग्जामिनेशन को निकालने के लिए उसका फुल डेडिकेशन मांगता है। तो मेरा सलाह वैसे स्टूडेंट के लिए है, देखिए यदि आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, आप बीपीएससी की तैयारी बहुत दिन से कर रहे हैं, मेंस की तैयारी बहुत दिन से कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से इस एग्जामिनेशन को निकालिए। ऐसे कई उदाहरण हैं जहाँ पे आपको फर्स्ट चांस में भी स्टूडेंट ने बीपीएससी मतलब कि पीसीएस जैसे एग्जामिनेशन को क्वालिफाई किया है और ना सिर्फ क्वालिफाई किया है बल्कि अच्छे रिजल्ट्स लाए हैं। तो यदि आपकी तैयारी बहुत दिन से जा रही है, आपने बहुत अच्छे कोचिंग्स लिए हैं, आपके पास नोट्स सब कुछ अवेलेबल है, तो आंख मूंद के आप बीपीएससी पे लगे रहिए यदि आपकी पहले से बैकअप है। नहीं तो अभी आपको, चूँकि आप यदि जॉबलेस हैं तो सबसे पहला प्रायोरिटी ये होना चाहिए कि आपको कहीं पर भी एक जॉब लगना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप बीपीएससी को बिल्कुल छोड़ दें, नहीं छोड़ना नहीं है, बस आपको टाइम मैनेजमेंट करना होगा, ज़्यादा मेहनत करना होगा, लेकिन आपका प्रथम फोकस क्या होना चाहिए, वो होना चाहिए आपको या तो आइदर बीएसएससी या फिर आपको बिहार एस I mains, ठीक है ना। तो उस लेवल पर आपको तैयारी लेकर चलना होगा। यदि उस लेवल की तैयारी आपकी हो जाती है तो उसको कंटिन्यू करते हुए आप बीपीएसएस, बीपीएससी को भी देख सकते हैं। देखिए ये तीनों एग्जामिनेशन एक तरह से मतलब पाँच दिन के अंदर में एक तीनों एग्जामिनेशन पढ़ना ना अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है, या यूँ कह लें कि स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ा एक हेक्टिक शेड्यूल हो जाएगा, हर चीज़ को मैनेज करना जिनका कॉमन पड़ रहा है आइदर दो एग्जामिनेशन या तीन एग्जामिनेशन, उनके लिए थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करना होगा, उनके लिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम को मैनेजमेंट करना होगा, ये थोड़ी सी एक टफनेस की बात है। लेकिन यदि आपको अभी तक कहीं जॉब नहीं मिला है तो निश्चित रूप से आप पहला प्रायोरिटी आपको होना चाहिए कि आपको ऐसे ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए जहां पर आपको फुलफिल करे, श्योर करे, लेकिन आपको अपने टाइम मैनेजमेंट को अपलिफ्ट करके इसको भी ध्यान देना होगा। और निश्चित रूप से यदि आप बहुत पहले से तैयारी कर रहे हैं तो आंख मूंद कर बीपीएससी पर लगे रहिए। तो आज का वीडियो आप लोगों को ये आने के लिए बनाया गया था कि यदि आपके तीनों एग्जामिनेशन कॉमन पढ़ रहे हैं, दो एग्जामिनेशन कॉमन पढ़ रहे हैं, तो क्या करना चाहिए, क्योंकि जो देख रहे हैं आपको ये जो आपको किशोर कुमार है, इस तरह के कई और स्टूडेंट हो सकते हैं जिनका या तो दोनों एग्जामिनेशन कॉमन हो या तीनों एग्जामिनेशन कॉमन हो, उनके लिए ये महत्वपूर्ण था। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Amsingh Fondness को और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद नोटिफिकेशन को ऑन कर लें कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी एवं संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए।